आज वही कल है जिस कल का आपको कल इंतज़ार था। Hello friends, good morning, welcome back to another video. कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज के दिन की शुरुआत हुई है सुबह छः बजे से बारिश के साथ। तो फ्रेंड्स, और आज के ब्लॉग की स्टार्टिंग हुई है एपीजे अब्दुल कलाम जी के पॉजिटिव थॉट के साथ। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले उठने के साथ हम ब्रश कर लेते हैं, थोड़ा सा फ्रेशनअप वगैरह हो लेते हैं, जिससे कि हमारा माइंड और हमारी बॉडी पूरी तरीके से एक्टिव हो जाए। तो फ्रेंड्स, ब्लॉग में आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों से कहना चाहूँगी कि अगर आप लोगों ने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो फ्रेंड्स, आज के जो दिन की शुरुआत हुई है वो थोड़ा सा लेट हुई है, तो अभी मॉर्निंग में हम जीएस नहीं पढ़ेंगे। आज के जो दिन की शुरुआत है वो डायरेक्टली हम करंट से स्टार्ट करेंगे। आप लोगों को पता ही है कि मैं करंट अफेयर जो पढ़ती हूँ वो कुमार गौरव सर से पढ़ती हूँ, और काफ़ी लोग मेरे से पूछ रहे थे कि आपने करंट अफेयर कब से पढ़ना स्टार्ट किया है। तो मैंने लास्ट मंथ से रेगुलर पढ़ना स्टार्ट किया है, क्योंकि वैसे तो आप लोगों को पता होगा कि जो पिछले छः महीने की करंट अफेयर होती है वो ज़्यादातर हमारे एग्ज़ाम में आती है। तो फ्रेंड्स, अब जैसे कि आप लोगों को सबको पता होगा कि DSSSB के नोटिफिकेशन की बहुत ज़्यादा संभावना बन रही है कि हमें जल्द ही देखने को मिलेगा। और साथ ही साथ में फ्रेंड्स, जो मैं प्रॉपरली प्रिपरेशन जो कर रही हूँ, मेरा जो टारगेट है वो है supertet. तो मैं supertet के लिए ही मैं पढ़ाई कर रही हूँ, लेकिन साथ ही साथ में अभी जो मैं मेन फोकस सब्जेक्ट पे कर रही हूँ वो सब्जेक्ट पर जो DSSSB and supertet दोनों एग्ज़ाम में जो कॉमन सब्जेक्ट है मैं उनको फोकस कर रही हूँ। अब मैं ऐसा सोचूं कि एक दिन में मैं चौदह सब्जेक्ट कंप्लीट कर लूँ, वो तो मैं एक साथ नहीं कर सकती हूँ, क्योंकि फिर तो वो चौदह सब्जेक्ट तो एक साथ तभी हो सकते हैं जब आपको पता हो कि हंड्रेड परसेंट आपके पास नोटिफिकेशन आने ही वाला है, तो उस समय आपको अपना पूरी तरीके से समय उस चीज़ में देना होगा। लेकिन अभी क्या है, अभी पता है कि हाँ नोटिफिकेशन में कुछ समय है, तो इस वजह से मैं उन चीज़ों को ज़्यादा ध्यान दे रही हूँ जो चीज़ DSSB में आने वाली है, क्योंकि DSSB का नोटिफिकेशन शायद हम लोगों को जल्दी देखने को मिले। तो फ्रेंड्स, अभी टाइम हो रहा था लगभग नौ बजे का, और आप लोग देख सकते हैं फ्रेंड्स, बारिश वाला इतना अच्छा मौसम है, अभी बहुत ठंडा बहुत अच्छा मौसम हो रहा है, हवा भी बहुत तेज़ चल रही थी। तो जैसे ही मैंने पढ़ने से थोड़ा सा ब्रेक लिया, उसके बाद मैं आ गई थी ऊपर थोड़ा सा विंडो के पास खड़े होने के लिए, मौसम का थोड़ा सा लुत्फ़ उठाया। उसके बाद मैं नीचे आई और नीचे आने के बाद अभी ब्रेकफास्ट के लिए बना रही हूँ मैं आलू के पराठे अपने लिए। तो जल्दी से दो आलू के पराठे सेक लेते हैं और ब्रेकफास्ट कर लेते हैं, then उसके बाद लगते हैं आगे के कामों में। तो फ्रेंड्स, आज देखते हैं कि आज का दिन हमारा कितना प्रोडक्टिव हो पाता है और आज के दिन हम कितने आवर्स की स्टडी कर पाते हैं।
एंड इसी के साथ मैं आप सभी लोगों का thank you बोलना चाहूँगी। जो लोग भी कमेंट करते हैं तो यकीन मानिएगा फ्रेंड, जब आप लोग पॉजिटिव कमेंट करते हैं तो आपके कमेंट्स देख करके मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है और अंदर से बहुत ज़्यादा पॉजिटिव वाइब आती है। तो thank you so much, आप लोग कमेंट करते हैं और आगे भी ऐसे ही कमेंट करते रहिएगा, अपना प्यार मेरे ऊपर बनाए रखिएगा। तो फ्रेंड्स, इसी के साथ घर के जो बेसिक काम होते हैं, जो डेली के वो काम होते हैं जिन्हें करे बिना नहीं रहा जा सकता है, वो मैं डेली के डेली कामों को ख़त्म करती हूँ। और जो एक्स्ट्रा काम रहते हैं, जैसे कि सब लोगों को पता ही होगा, जो लोग घर में रहकर रहते हैं तो घर के बहुत ज़्यादा ऐसे छोटे मोटे चुटर मुटर काम होते हैं, अगर उन्हें कंप्लीट करने पे आए तो पूरा दिन निकल जाए। लेकिन मैं क्या करती हूँ, जो बहुत ज़्यादा बेसिक काम रहते हैं जिन्हें डेली बेस पे करना ही करना होता है, जिनके करे बिना जीवन हमारा आगे नहीं चल सकता है, उन कामों को मैं डेली डेली करती हूँ। और साथ ही साथ में जो एक्स्ट्रा काम रहते हैं उन्हें मैं संडे के दिन पेंडिंग में डाल देती हूँ। उससे क्या होता है, संडे के दिन मम्मी भी घर पे रहते हैं तो दोनों लोग आराम से कर लेते हैं। इस तरीके से हमारा घर का भी पूरा काम आराम से चलता रहता है। और साथ ही साथ में जो वीक के एक्स्ट्रा जो दिन रहते हैं सात दिन, वो मेरे आराम से स्टडी हो जाती है। और फ्रेंड्स, इसी के साथ अभी दोपहर का टाइम हो रहा था, लगभग अभी ये टाइम हो रहा था एक बजे का। मैं यहाँ खाना खा पी करके नहा धो करके घर के जो भी काम थे वो सारे काम किए। और आज दोपहर में थोड़ा सा टाइम मुझे ज़्यादा लग गया था क्योंकि मैंने गेहूँ को साफ़ करवाया था मम्मी के साथ, तो इस वजह से उसमें मुझे ज़्यादा एक से डेढ़ घंटा मेरा ख़राब हो गया था। बट कोई बात नहीं है, ये सारे काम भी हमें ही ख़त्म करने होते हैं। और उसके बाद अभी मैं बैठ गई थी जीएस की क्लास लेने के लिए, क्योंकि आज मैंने मॉर्निंग में जीएस नहीं पढ़ा था। और आप सभी लोगों को पता ही होगा कि मैं जीएस की क्लास कहाँ से पढ़ रही हूँ। जीएस अभी मैं कर रही हूँ नवीन सर से, और नवीन सर की जो नायक सीरीज़ चल रही थी मैं वहीं से कर रही हूँ। और फ्रेंड्स, एक सिस्टर का कमेंट आया था मेरे पास कि जो नवीन सर हैं जो जीएस पढ़ा रहे हैं वो थ्योरी बेस पढ़ा रहे हैं। तो मैं आप लोगों को बता दूं कि जो क्वेश्चंस रहते हैं एमसीक्यू उस तरीके से सर करा रहे हैं, बट जो एमसीक्यू रहते हैं, एमसीक्यू जो क्वेश्चन आता है उसी की पूरी की पूरी थ्योरी वहीं के वहीं करा देते हैं। जो भी क्वेश्चन रहता है उससे रिलेटेड जो जो क्वेश्चन बन सकते हैं उसकी जो थ्योरी होती है वो वहीं समझा देते हैं। तो उसे समझ करके हम अपने नोट्स खुद बनाएंगे, हैंड नोट्स बनाएंगे, तो वो हमारे लिए प्रॉपरली नोट्स बन जाएंगे सभी टॉपिक से रिलेटेड। और जो ये नायक सीरीज़ है वो प्रॉपर किसी भी एक एग्ज़ाम के लिए नहीं है, ये वन डे ऑल एग्ज़ाम के लिए है। एक दिन के लिए जो सभी एग्ज़ाम होते हैं, कंपटीशन एग्ज़ाम, फिर वो चाहे एसएससी हो, रेलवे हो, टीचिंग रिलेटेड हो, सभी एग्ज़ामों के लिए ये हेल्पफुल रहेगी वीडियो। तो फ्रेंड्स, पहले मैंने जीएस की क्लास को कंप्लीट किया था, then उसके बाद अब मैं बैठ गई थी मैथ की प्रैक्टिस करने के लिए। और मैथ में मेरा अच्छे से दो से तीन घंटे आराम से चले जाते हैं जब भी मैं प्रैक्टिस करने के लिए बैठती हूँ। तो फ्रेंड्स, टाइम शाम का समय हो गया था, पाँच बज चुके थे और उसके बाद मैंने ब्रेक लिया। ब्रेक लेने के बाद अब मैं आप लोगों को डाइट मिल रही हूँ शाम को। अभी शाम का सात बजे का टाइम है और अब डिनर की तैयारी कर रही हूँ। और इसी के साथ फ्रेंड्स आज के ब्लॉग को एंड कर रही हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आज का ब्लॉग पसंद आया होगा। तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.